निकाल लिए आज हम exercise 1 का question number 3 पढ़ेंगे find out the quiet end आपको भागफल निकालने है ओके question number 1 minus 80 divided 60 division में sign के recording कुछ नियम होते है यदि नेमरेटर मिस होता है अंस टी नेमरेटर मतलब होता है हर यदि नेमरेटर प्लस में है और टी नेमरेटर माइनस में है तो इसका sign माइनस आएगा यदि नेमरेटर माइनस में है और टी नेमरेटर प्लस में है तो इसका sign माइनस ही आएगा यदि नेमरेटर प्लस में है और हर भी प्लस में है तो इसका sign प्लस ही आएगा अंस माइनस में है और हर भी माइनस में है तो इसका sign प्लस आएगा प्लस पॉजिटिव आएगा प्लस पॉजिटिव माइनस नेगेटिव इस sign को आपको याद रखना है अब question शॉर्प करते हैं माइनस 80 डिवाइड 16 माइनस 80 डिवाइड 16 16 से 80 को डिवाइड करेंगे 16 का टेबल पढ़िए 18 से ज्यादा ना ओके 16 फाइड जा 80 माइनस है यहां तो यहां माइनस आएगा ओके यहां पर देखिए अंस हर अंस अगर माइनस है और हर प्लस है यहां पर माइनस और यह प्लस तो आपका अंसर माइनस में आएगा ओके 16 डिवाइड माइनस 80 अब इस तरह से भी solve कर सकते हैं 16 का टेबल ऐसे पढ़े 18 से जाद ना हो 65 जा 80 माइनस 80 है माइनस माइनस यहां पर प्लस हो क्या आपका भागफल माइनस 5 पाया है क्वेशन नमबर 2 माइनस 24 डिवाइड माइनस 8 देखिए माइनस 24 है और ब्रैकेट में माइनस 8 है तो सबसे पहले हम ब्रैकेट फ्री कर देते हैं आपको पता है ना ब्रैकेट के अंदर माइनस है और ब्रैकेट के बाहर कुछ नहीं है मतलब यहां प्लस है प्लस माइनस माइनस हो क्या माइनस 24 डिवाइड माइनस 8 ब्रैकेट हड़ गया देखिए अगर अंस और हर माइनस है तो प्लस में आएगा यहां माइनस माइनस है दोनों तो चिन प्लस में आजाएगा ओके एट वन जाएट एट थ्री जाएगा ट्वैंटी फॉर थ्री आया प्लस में आया है थ्री हम अंसर में 3 लिखे है मतलब 1 छूपा हुआ है 5 के नीचे भी 1 छूपा हुआ है घ्री刚 है घ्री को के अढ मतलब